Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए आपकी antra बुक का नया पाठ लेकर आई हूँ। ये पाठ एक कविता है, कविता लिखी है नागार्जुन जी ने और कविता का नाम है Badal Ko Ghirte Dekha। किस तरीके से उन्होंने हिमालय के ऊपर बादल घिरते देखा, तो उन्होंने एक एक करके जो है हिमालय की सारी सुंदरता को निकालकर हमारे सामने रख दिया। हिमालय की सुंदरता, वहाँ बचने बसने वाले ये जो है जितने भी चर अचर प्राणी हैं उनकी सुंदरता हर तरीके से निकालकर हमारे सामने रखी है। चलिए इस कविता देखते हैं और साथ ही इसकी व्याख्याएं भी देखते हैं। अमल धवल गिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा, छोटे छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुही किरणों को मानसरोवर मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा, बादल को घिरते देखा। अब इन्होंने जब बादल देखा शिखर पर, बादल को घिर रहा घिरते देखा कहाँ पर? हिमालय के ऊपर। हिमालय के ऊपर घिरते देखा। हिमालय पे सफेद सफेद बर्फ थी, उसके ऊपर स्वर्णिम मतलब सूरज की जो रोशनी पड़ रही थी तो वो सोने जैसा चमक रहा था। तो उसके उन्होंने क्या बोला कि हमने वहां हिमालय देखा। ध्वल ध्वजल मतलब कि वहां पर उसके ऊपर बर्फ पड़ी थी और वो सफेद सफेद सा उज्जवल सा उसके शिखर दिख रहे थे। छोटे छोटे मोती जैसे, जैसे छोटे छोटे मोती होते हैं उसके शीतल तुही किरणों को, यानी कि ओस की शीतल, ओस की जो बूंदें होती हैं वो किससे सिमिलर करी उन्होंने, एक क्या कहते हैं छोटे छोटे मोती जैसे मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा। तो कहाँ देखा? मानसरोवर पर्वत के ऊपर जो है जो कमल लगे हुए थे उसके ऊपर ओस की बूंदें पड़ी थी और वो बूंदें कैसी लग रही थी, जैसे कि मोती बिखरे हुए हैं। बादल को घिरते देखा। जब मैंने बादल को हिमालय पर घिरते देखा तो साथ साथ मैंने ये सारी चीजें भी देखी। तो इसकी व्याख्या कैसे लिखेंगे? Badal Ko Ghirte Dekha कविता के इस प्रथम छंद में एक कवि ने हिमालय की चोटी की व्याख्या की है। किस तरीके से हिमालय की चोटियां बर्फ के सफेद चादर से ढकी हैं, इतनी सुंदर लग रही हैं कि उन्हें देखने के लिए देखने वाले एक पलक भी उसकी पलकें नहीं झपकते। कवि हिमालय की चोटियों के बारे में वर्णन करते हुए कहते हैं कि हिमालय की चोटियां धूप के कारण बहुत ही ज्यादा उज्जवल नजर आती हैं, बर्फ के कारण वे सुंदर दिखती हैं। इतना ही नहीं, ओस की बूंदें कवि को छोटे छोटे मोतियों के समान लग रही हैं। जब ये छोटी छोटी ओस की बूंदें कमल के फूलों पर गिरती हैं तो पूरे कमल के फूल का सौंदर्य ही बदल जाता है, इतना सुंदर हो जाता है वे कमल का फूल। कवि ने इन सभी दृश्यों का मन खोलकर आनंद लिया और उसी आनंद को कवि ने इस कविता के माध्यम में व्यक्त किया। तो हर एक चीज देखिए, ओस की बूंदें मोती से सिमिलर करी, चोटी कितनी सुंदर बताई, तो जैसे जैसे उन्होंने देखा उसका बहुत ही सुंदर वर्णन हर जगह हमारे सामने उन्होंने किया है।
आगे क्या दिया? तुंग हिमालय के कंधों पर छोटी बड़ी कई झीलें हैं, उसके श्यामल नील सलिल में समतल देशों से आ आकर पावस की उमस से आकुल तिक्त मधुर विसंतुत खोजते हंसों को तिरते देखा, Badal Ko Ghirte Dekha. यहाँ पर इन्होंने क्या दिया? तुंग हिमालय के कंधों पर, मतलब ऊंचे हिमालयों के कंधे पर जो है, यानी कि बीच बीच में कहीं ना कहीं ऊंचे हिमालय पर छोटी बड़ी कई सारी झीलें बन जाती हैं। हम सभी को पता है कि ऊपर बहुत बड़े बड़े पहाड़ों पर बीच बीच में बहुत सारी बड़ी छोटी झीलें बनी हुई हैं। उनके श्यामल नील सलिल पे, और क्या है, उनके श्यामल जो पानी है, आसमान की वजह से वो गहरा पानी जो दिखता है नीला नीला सा, उस पानी में समतल देशों यानी आसपास के देशों से पावस की उमस से आकल, मतलब सावन ऋतु की जो उमस होती है उसकी उमस से व्याकुल तिक्त मधुर विसंतु खोजते हंसों को तिरते देखा, यानी कि मधुरता मतलब ठंडक की आस में और भोजन की तलाश में उन पक्ष हंसों को वहां पर आते हुए मैंने देखा है। तो यहाँ पर क्या दिया, उन झीलों पर जो है आसपास के देशों से गर्मी से परेशान जो हंस हैं वो ठंडक और भोजन की तलाश में यहाँ पर आते हुए कवि ने उनको देखा है। कैसे लिखेंगे? कवि ने हिमालय प्रदेश में बादलों के घिरने का वर्णन तो किया ही है, साथ ही वहां के जल में रहने वाले हंसों के विषय में भी बताया। किस तरह हंस तालाबों में तैरते हैं, उनके तैरने पर तालाब का सौंदर्य बिल्कुल बदल जाता है। जब भी लोग तालाब को देखते हैं तो तालाब में मौजूद हंस लोगों की आंखों का आकर्षण बन जाते हैं। कहा जाता है कि हिमालय की झील और तालाब के पानी में ठंडक होती है। हिमालय में बहने वाली नदियां भी बहुत ठंडी होती है। यही कारण है यहाँ पर ठंडक पाने के लिए एवं गर्मी से बचने के लिए हंस रहते हैं। एक बार जो हंस हिमालय पर्वत की झील एवं नदियों में पहुंच जाते हैं, वे वापस कहीं और जाने का मन नहीं बनाते। ऐसा इसलिए है क्योंकि हिमालय की सुंदरता न सिर्फ मनुष्यों बल्कि हंसों को भी पसंद आती है। तो वो हंस हमेशा के लिए उस जगह पर आकर बस जाते हैं। आगे है, ऋतु बसंत का सुप्रभात था, मंद मंद था अनिल बह रहा, बालारुण की मृदुर किरणें थी, अगल बगल स्वर्णिम शिखर था। एक दूसरे से विरहत हो अलग अलग रहकर ही जिनको सारी रात बितानी होती, निशा काल से चिर आभिशप्त बेबस उस चकवा चकवी का बंद हुआ क्रंदन, फिर उनमें उस महान सरवर के तीरे शैवालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा, Badal Ko Ghirte Dekha. अब यहाँ क्या दिया है, बसंत ऋतु का मौसम था। क्या था? बसंत ऋतु का मौसम आया हुआ था। हल्की हल्की हवा बह रही थी, मंद मंद था अनिल बहा, यानी कि हल्की हल्की सी हवा बह रही थी। बालारुण की मृदुर किरणें, यानी कि सूरज निकला है और उसकी जो सुबह सुबह की किरणें हैं। अगल बगल स्वर्णिम शिखर पे, और अगल बगल जब सूरज निकला है तो अगल बगल के जो शिखर हैं, यानी कि पहाड़ों के जो शिखर है, उन पे जब वो धूप पड़ रही है तो वो स्वर्णिम हो गए, अर्थात सोने जैसे चमकने लगे हैं। एक दूसरे से विरहित होकर, अर्थात एक दूसरे से विरहा अग्नि में जुदा होकर, अलग अलग रहकर ही जिनको सारी रात बितानी थी, यानी कि जिनको अलग अलग रहकर ही सारी रात बिताने की निशा काल से चिर अभिशित, यानी कि रात भर उनको अलग रहने का जो अभिशाप प्राप्त है, बेबस उस चकवा चकवी का, यानी वो चकवा चकवी जो है बेबस हैं उस श्राप की वजह से। तो यहां पर क्या दिया है, तभी मंद मंद हवा बह रही थी, स्वर्णिम शिखर था वहां पर, तो तभी उन्होंने उस चकवा चकवी के जोड़े को देखा जो सारी रात अलग हो रहे रहने के अभिशाप है, उनको शाप मिला हुआ है कि वो रात में साथ नहीं रह सकते। तो उस विरहा अग्नि में वो सारी रात जले थे और अब क्या था, सुबह हो गई थी, शायद उनको अभिशाप प्राप्त था, सारी रात वो अलग रह चुके थे और अब सुबह हो चुकी थी। बंद हुआ क्रंदन फिर उसमें, यानी कि अब जो सारी रात अलग रहे थे उसका जो क्रंदन था, वो दोनों जो सारी रात रो चुके थे विरह के कारण, अब वो बंद हो गया था। उस महान सरोवर के तीरे, और वहीं पर जो एक सरोवर था उसके किनारे, शैवालों की हरी दरी पे, और उस तालाब के किनारे शैवाल थे और वहां पर हरियाली छाई हुई थी। प्रणय कलह छिड़ते, और क्या है, मिलन के बाद, मिलन के बाद वो दोनों आपस में लड़ाई करने लगे थे। मिलन हो रहा था, प्रणय मतलब मिलन हो रहा था, लड़ाई यानी प्यार की जो लड़ाई थी वो दोनों वहां पर कर रहे थे। मैंने चकवा चकवी को वहां पर सरोवर के किनारे हरी दरी जो शैवालों की बिछी हुई थी वहां पर उन दोनों को लड़ते हुए देखा। अब भावार्थ क्या है, Badal Ko Ghirte देखा कविता के इस भाग में कवि ने बसंत ऋतु का वर्णन किया है। सुबह की सुंदर बेला है, वायु धीरे धीरे मंद गति से बह रही है। सूर्य अपनी लालिमा से संपूर्ण पृथ्वी का पर प्रकाश की नई किरणें बिखेर रहा है। वहीं कवि को, को दूसरी ओर चकवा चकवी के एक जोड़ा दिखाई दिया। इन्हें यह अभिशाप मिला है कि ये दोनों रात्रि में एक साथ समय नहीं बिता सकते, इस कारण ये दोनों रात्रि में अलग-अलग रहते हैं। दूसरे दिन सुबह सूर्य के उगने के बाद मिलते हैं। दूसरे दिन की को एक टक देखते हैं, मानो एक रात्रि के बाद नहीं बल्कि कई वर्षों बाद मिले। मतलब पूरी रात के बाद जब वो वापस मिलते हैं तो जैसे लगता है ये रात भर के नहीं कई वर्षों के बाद वो एक दूसरे से मिल रहे हैं। इस तरीके से एक दूसरे के मिलाप करते हुए अपने वियोग की स्थिति को खत्म करते एवं खुशी खुशी समय बिताते हैं। तो वहां पर वो दोनों रात का इन्होंने वो एक जोड़ा देखा, उसका भी वर्णन हमारे सामने उन्होंने किया।
दुर्गम बर्फानी घाटी में शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर अखल नाभि से ए उठने वाले निज के ही उन्मादक परिमल के पीछे धावित हो होकर तरल तरुण कस्तूरी मृग को अपने पर चिढ़ते देखा, Badal Ko Ghirte Dekha. अब उन्होंने जब चकवा चकवी देख लिया, उसके बाद उन्होंने क्या देखा, दुर्गम बर्फानी घाटी पे, मतलब बहुत ही दुर्गम रास्ते होते हैं बर्फानी घाटी पे, बहुत ऊपरी हजारों हजारों जो ऊंचाई फिट की ऊंचाई पर उन दुर्गम घाटियों पे अलख नाभि से उठने वाले, अपनी ही नाभि से उठने वाले, ए मतलब जो नाभि से जो सुगंध उठती है, कस्तूरी मृग की बात हो रही, कस्तूरी मृग को देखा उन्होंने जिसकी नाभि से, अलग नाभि से उठने वाले, यानी कि अपनी ही नाभि से उठने वाले उन्मादक परिमल को, यानी कि बहुत ही उत्तेजित कर देने वाली सुगंध के पीछे दौड़ते हुए मृग को देखा, धावित होकर, धावित हो होकर तरल तरुण कस्तूरी मृग को, अब अपनी ही नाभि से उठने वाली सुगंध के पीछे भागते हुए कस्तूरी मृग को देखा, अपने पर चिढ़ते देखा। और जब उसे वो सुगंध मिल नहीं रही तो वो अपने पर ही चिढ़ रहा है, उस चिढ़ते हुए मृग को कवि ने देखा। तो यहाँ क्या था कि अपने ही नाभि में उसके सुगंध होती है कस्तूरी मृग की, और वो हर जगह घूमता रहता है। तो हमने, उन्होंने बोला कि हमने एक ऐसे मृग को देखा जिसकी खुद की नाभि से सुगंध उठ रही थी और वो उस सुगंध को वो हर जगह ढूंढ रहा था, और जब उसे नहीं मिल रही थी तो वो अपने पर ही चिढ़ रहा था। उस चिढ़ते हुए मृग को कवि ने देखा है। इसका भावार्थ क्या है, कवि हिमालय की चोटियों के नीचे खड़े हैं और कवि ने इस अंश में वे उस युवा कस्तूरी मृग का वर्णन कर रहे हैं जिसके शरीर से एक अच्छी सी सुगंध आ रही है, मगर वह अपने शरीर की इस सुगंध से ही अनजान है और पहाड़ों के बीच भागता हुआ उस सुगंध को खोज रहा है। उसे पता नहीं कि ये सुगंध उसके अपने शरीर से निकल रही है। वह संपूर्ण हिमालय में इधर उधर भटक रहा है। अंत में मृग चिढ़ जाता है और कवि को मृग का चिढ़ा हुआ देखकर बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि उसे नहीं मिल रही है वो सुगंध, तो वो बहुत तेजी से चिढ़ा हुआ है और इस चिढ़े हुए मृग को देखकर कवि को बहुत ही आनंद आता है। आगे है, कहाँ गया धनपति कुबेर का वह, कहाँ गई उसकी वह अलका, नहीं ठिकाना कालिदास के वोम प्रभावी गंगा जल का, ढूंढा परं ढूंढा बहुत परंतु लगा क्या, मेघदूत का पता नहीं, पता कहीं पर, कौन बताए वह छाया में बरस पड़ा होगा ना यहीं पर, जाने दो वह कवि कल्पित था, मैंने तो भीषण जारों में नभ चुंबी कैलाश शीर्ष पर महामेघ की झंझाली से गरज गरज भिड़ते देखा, बादल को घिरते देखा। अब इन्होंने क्या पूछा, अब हिमालय को लेकर बहुत सारे कवियों ने सबने बहुत सारी कल्पनाएं की हैं, तो उन कल्पनाओं के बारे में यहां पर कवि ने बोला है। तो पहला उन्होंने क्या बोला, कहाँ गया धनपति कुबेर का, वह कहाँ गई उसकी अलका। तो क्या गया, वह ढूंढ रहे हैं। अब कवि कहाँ है, हिमालय पर जो है कुबेर के की जो धन धनवती जो नगरी बसी थी अलका, वो उसको ढूंढ रहे हैं। कहते हैं कि हिमालय पर्वत पे कुबेर की नगरी बसी हुई है अलका, तो कहते हैं मैंने उसे बहुत ढूंढा पर वो यहाँ पर नहीं है, कहाँ है वो। फिर दूसरे में क्या बोलते हैं, नहीं ठिकाना कालिदास के व्योम प्रभावी गंगा जल का। तो अब क्या बोलते हैं, कालिदास ने जो अपनी रचना लिखी थी मेघदूतम, उसमें उन्होंने बोला था हिमालय पर्वत पर जो है वो गंगा जल का प्रवाह है, व्योम प्रहरी है, बहुत बड़ी नदी है व्योम प्रहरी, मैंने उसको ढूंढा वो भी मुझे यहाँ नहीं मिली। ढूंढा बहुत परंतु लगा क्या, मैं उसको बहुत ढूंढा पर मुझे लगा मेघदूत का कहीं पता नहीं, यानी कि मैंने उस मेघदूत को यहाँ पर बहुत ढूंढा पर मुझे वो यहाँ पर कहीं नहीं मिली। कौन बताए वह छाया में बरस पड़ा होगा ना यहीं पर, मुझे कौन बताएगा कि वो मेघदूत जो है वो यहां पर कभी बरसा होगा, कोई है मुझे यहां पर बताने वाला। जाने दो वह कभी कल्पित था, यानी कि छोड़ो शायद वो वो कवि की कल्पना ही थी, यानी कि वो सिर्फ कवि की कल्पना मात्र थी, वो शायद असलियत में नहीं थी, जाने दो उसको, छोड़ो। मैंने तो भीषण जाड़ों में, अब वो क्या अपने हिमालय पे हैं तो वहां तो बहुत ठिठुरन वाली ठंड होती है, तो कहते हैं मैंने तो वहां पर भीषण जाड़ों में नभचुंबी कैलाश शीर्ष पर, नभचुंबी यानी आकाशों को चूमने वाले उस हिमालय के शिखर पर, जो एकदम चोटी पर, यानी कि मैंने यानी कि कवि ने जो है देखा है इस हिमालय की चोटी पर, इतनी ऊंची चोटी पर महामेघ को झंझा झंझालिन से गरज गरज के भिड़ते देखा। और वहां पर मैंने जो है बादलों को गड़गड़ करते झंझड़ करते हुए आपस में भिड़ते हुए देखा है, मैंने बाज Badal Ko Ghirte Dekha. तो उनमें कभी क्या बोल रहे हैं, मैंने सबने जो भी कहा हो कुबेर का, कुबेर की नगरी है, मेघदूत है, लेकिन वो तब तो मुझे नहीं मिला, लेकिन मैंने क्या देखा, एकदम शिखर पे हिमालय की गगनचुंबी शीर्षों पर मैंने बादलों को आपस में गड़गड़ करके झंझाड़ित होकर गरज गरज के बरसते देखा। तो इसको कैसे लिखेंगे, कवि को हिमालय पर्वत का आंगन बहुत पसंद आया। वे यहाँ पर भगवान कुबेर देव की अलका नगरी को ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं, मगर उनको भगवान कुबेर देव की अलका नगरी नहीं दिखी। यहां तक कि कालिदास द्वारा मेघदूत कविता की बताई गई आकाश गंगा नदी को भी ढूंढने का प्रयास किया, लेकिन कवि असफल हुए।
कवि को एक अनोखी चीज बहुत अच्छे से नजर आई। कैलाश पर्वत की ऊंचाइयों से बादलों को एक साथ टकराते हुए एवं गरजते हुए कवि ने बहुत ध्यानपूर्वक देखा। तो जो उनको उन्होंने सुना था अभी तक उसको खोजने की कोशिश करी, वो नहीं मिली, लेकिन असलियत में उन्होंने खुद ही आपस में गरजते बरसते हुए बादलों को देखा। शत शत निर्जर झर निर्झरणी कल मूर्खित देवदारू कानन में शोणित धवल भोज पत्रों से छाई हुई कुटी के भीतर रंग बिरंगे और सुगंधित फूलों के कुंतल को साजे, इंद्रनील की माला डाले शंखसरी के सुघड़ गालों पर गलों में, कानों के कुल कुवलय टक लटकाए शतदल लाल कमल वेड़ी से रजत रचित मणि खंचित कलामय पान पात्र द्राक्षण पूरित रखे सामने अपने अपने लोहित चंदन की त्रिपति पर, नरम निदाग बाल कस्तूरी मृग छालों पर पलथी मारे मदिरारुण आंखों वाले उन उन्मद किन्नर किन्नरियों की मृदुल मनोरम अंगुलियों को वंशी पर फिरते देखा, बादल को घिरते देखा। तो अब यहाँ पे क्या दिया है, ये जो हमारे सामने इन्होंने पैरा दिया है, यहाँ पर हिमालय में बसने वाली बस्तियों में जो लोग रह रहे हैं उनका वर्णन हमारे सामने किया है। एक गांव गए, वहां पे किस तरीके से लोग क्या कैसे पहनते हैं, कैसे रहते हैं, क्या क्या चीजें होती हैं, उसको यहाँ पर वर्णित किया है। क्या दिया है, शशर निर्झर निर्झरी कल मूर्खित देवदारू कानन में, यानी कि बहुत ही ऊपर देवदारू के एक जंगल के पास में, जंगल के पास में शोणित धवल भोज पत्रों से छाई हुई कुटी के भीतर एक कुटिया बनी थी भोजपत्रों से छाई हुई, मतलब उसका जो ऊपर का छत था वो भोज भोज के पत्र जो होते हैं वो बहुत बड़े बड़े होते हैं, तो उनसे एक कुटिया बनी हुई थी, उसके भीतर रंग बिरंगे और सुगंधित फूलों के कुंतल को साजे, यानी कि वहां की जो स्त्रियां थी उन्होंने रंग बिरंगे फूलों का कुंतल मतलब फूलों को साजे हुए थे, इंद्रनील की माला पहने हुए थे, इंद्रनील मतलब रंग बिरंगे फूलों की माला गले में डाली हुई थी। शंख सरीखे सुखड़ गलों में, और कहाँ पहने थे, गलों में। जो गले कैसे थे, जैसे शंख ढले होते हैं ना एकदम तराशे हुए, वो शंख जैसे सुरीली जो गर्दनें थी पतली पतली सी, उन गर्दनों पे उन मालों को पहना हुआ था। कानों में कुवलय लटकाए और उन्हीं उन्हीं जो फूल थे उसी से उन्होंने अपने कानों के जो बुंदे बनाकर लटकाए हुए थे। शतदल लाल कमल कमल बेड़ी में, और कमलों को यानी कमल के जो फूल होते हैं शतदल यानी कि उनके पत्तों के ऊपर जो फूल लगे होते हैं उसे अपनी चोटी पर लगाया हुआ था। रजत रचित मणि खर्चित कला में, और क्या है रजत मतलब कि लाल लाल जो है, लाल लाल मणियों से जैसे खर्च के जो कमल में करके जो उनके जो होठ हैं उन पे फूलों से लाल लाल जो खरच के जो है वो लाली निकाल के अपने होठों पर लगाई। पान पात्र द्राशव पूरित, जैसे पान खा के जो लाल हो जाते हैं होठ, उस तरीके से रजत रंग के फूलों से घिस के, लाल रंग के फूलों से घिस के उन्होंने अपने होठों पर लाली लगाई हुई थी। रखे सामने अपने अपने लोहित चंदन की त्रिपति पर, और उन्होंने उन सभी उन सभी स्त्रियों के सामने उनके लोहित चंदन की त्रिपति, और वो सभी चंदन को घिस रही थी। उन सभी की स्त्रियों के सामने एक पत्थर रखा था जिसके ऊपर वो चंदन घिस रही थी। नरम निदाग बाल कस्तूरी मृग छालों पर पस्तीमन, और वो जो घिस रही थी वो बैठी कहाँ पे थी, जो है वो कोमल कोमल हिरणों की जो मृग छाल होती है वो स्त्रियां उन सभी के ऊपर बैठी हुई थी, और उनके वो अपने सामने रखे पत्थर पे वो चंदन को घिस रही थी। मदिरा ऋण आंखों वाले उन उन्मद किन्नर किन्नरियों को, और वहां पे उन्होंने क्या देखा, वहां पर इन स्त्रियों के अलावा उन्होंने देखा मस्त, मतलब उन आंखों, ऐसी आंखें, नशीली आंखों वाले किन्नरों को भी देखा। वहां पे मस्त आंखों वाली किन्नरों को भी देखा। मृदुल मनोरम उंगलियों से, जो अपनी नाजुक नाजुक उंगलियों से बंसी बजा रहे थे। बंसी को ऐसे पकड़ते ना, तो वो अपनी अपनी नाजुक नाजुक उंगलियों से बंसियों को बजा रहे थे। Badal Ko Ghirte Dekha, अर्थात हिमालय पर बादलों को घिरते देखा। Badal Ko Ghirte Dekha Hai कविता की इस अंतिम छंद में कवि ने हिमालय के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया है। कवि ने यहाँ देवदारू पेड़ के घने जंगलों और झरनों का वर्णन किया है। कवि हिमालय पर्वत में रहने वाले लोगों के विषय में कहते हैं, यहाँ के लोग हमेशा सुंदर दिखते हैं, वह हमेशा सच संवर कर रहते हैं। यहाँ की औरतें बालों में गजरा लगाए फिरती हैं एवं किन्नर लोग मदिरा पीकर मस्त रहते हैं। किन्नर लोग हमेशा झूमते गाते रहते हैं, सुर ताल लय छंद खुद ही बनाकर गाते हैं। कवि ने यह सब अपनी आंखों से देखा और उन बातों को यहाँ पर व्यक्त किया। तो उन्होंने वहां पर बसने वाली बस्ती में जो कुछ भी देखा उसे इन आखिरी छंद में हमारे सामने प्रस्तुत किया। तो इस छंद पूरी कविता में हमने देखा हिमालय में जो जो चीजें कवि ने देखी वो सभी बहुत ही सुंदर रूप में हमारे सामने वर्णित करी हैं। तो इस कविता की जो व्याख्या थी हम यहीं समाप्त करते हैं। प्रश्न उत्तर के लिए बस थोड़ा सा इंतजार करिए, हम अपने Next Video में आपके लिए लेकर आएंगे। Thank you, bye bye.